बिहार में जैसे जैसे प्रवासी पहुँच रहे हैं, क्रोणा के मामले भी बढ़ते जा रहे हैं 31 मई तक 17 लोगों की क्रोणा की वज़े से जान जा चुकी है और परीब 3800 से ज्यादा लोग क्रोणा पॉजिटिव हैं, जिन में से 2500 लोग प्रवासी हैं जब एक तरफ क्रोणा लगातार अपने पाउं पसारता जा रहा है और लाखो लोग विहार वापस लौट रहे हैं ऐसे में ना ही वहाँ पे मुस्तेदी के साथ लोगों की thermal screening हो रही है ना ही कोई testing हो रही है और ना ही लोगों को quarantine center में रखा जा रहा है इस समय मैं मुदफरपूर पहुच चुका हूँ मैं अमबाला से कल चला था और ट्रेन से थे हम लोगों को वहाँ टिकर दिया गया था और हम लोगों की एक जाच हुई थी और सबसे खास बात यह बता जूँ कि जब हम लोग मुदफरपूर पहुचे हैं वहाँ पे किसी की भी screening नहीं हुई है थर्मल screening नहीं हुई है ना किसी से पुछा गया कि आप बिमार है आपको खासी है आपको क्या दिक्कत है सिधर बोला गया जो दूसरे रिष्टिक के लो है तुविधा नहीं है वहाँ पे बलकि लोग सोचल लिष्टेंसिक तो भूली जाई आप लोग दूसरे से सट सट के बैठेंग हुए लोग पूरी भीर बहुत ज्यादा भीर थी शर्मिक ट्रेन से निगले थे मुंबई से वीटी से हमारी गारी को जाना था चंकी मुगल सरा होते हुए पटना लेकिन गारी इलाहबाद आगे इलाहबाद से चपरा वारेंसी यह सब वारेंसी चपरा होते हुए गारी आई हाजीपूर हाजीपूर में हम लोग उतर गये एक टरेन खरी थी जो मुजफर्पुर जा रहे थी, फुलिस वाले जबरदस्ती हम लोग उसमें शाहदी, कि ये गारी दरभनगा जाएगा, हम लोग उस पर चेहर गया, मुजफर्पुर उतरे, मुजफर्पुर में भी एसकेनियों अगारा, टेस्टिंग कुछ नहीं हुआ, हम लोग घर तक पमुच गया है, किसी तरह से भी, कोई यहाँ पर चेकिंग अगरे नहीं हुआ, मेडिकल चेकिप कोई अगरे चेकिंग अगरे नहीं हुआ, लोग जा रहे थे जहीं बिना कोई चेक अपके, पता नहीं क्या सरकार चाहती है, जब वहां से लोग उतरे, तो कि मारने के लिए यह की की जो है, तुम लोग यह आगे बर, आगे बर, लोग कह रहे हैं, यार पहली से परिशान है, तुम यार मार के और क्या परिशान करें, इसका बात कहें कि जाओ बाहर जाओ, जहाँ जाना है, जाओ, जो करना है, कोरोना जो है, कहां से फैल आ है, यही कर. अब तक कुछ नहीं हुआ था, तो अपने लिए और अपने घर वालों की तशफी के लिए समाज के लिए गावालों के लिए हम लोग यह अपने बलॉग में आये हैं, ताकि अपना टेस्टिंग करा ले मैं एक जिम्मेदारी समझते हुए एक जिम्मेदार नागरी होते 15 दिन तक अपने आपको self quarantine घर में बंद रखूंगा कहीं बाहर नहीं जाओंगा कहीं आने जाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि भाई अगर हम नहीं बचाएंगे समाज को हम अगर नहीं करेंगे तो कौन करेगा ये लोग तो देखके चले आया